अज सलाम अलाइकम and hello to all the viewers, all the bikers, all the tourers viewers आपने जैसे thumbnail पे पड़ा के why I sold my Benelay TNT25 तो आज Benelay के हवाले से कुछ बाते मैं दिल खोल के करना चाहूंगा उनके लिए जो Benelay motorbikes ले रहे हैं और उनके लिए भी जो Benelay motorbikes बेच रहे हैं और बेचने के साथ यानि जो parts भी उसके बेच रहे हैं जिनों ने मुंग आईए Benelay इंट्रोड्यूस कराईए उनके हवाले से सबसे पहले मैं बताओं कि viewers motorbike मैंने जब ये ली तो मकसद दिया ही मेरा होता है कि motorbike को यह सी लूँ जो आप लोगों को बता सकूं उसका properly मतलब मुझे कहीं भी व्लॉग में कोई ऐसा नहीं मिल रहा था यूट्यूब पर कोई information जिससे बिन ले के पूरे तरीके से मुझे कोई बता था और कोई ऐसा as such motor vlogger के पास भी नहीं थी जो के बताए motorbike की पूरी detail में एक एक चीज खेर मैंने motorbike ली हाँ उससे पहले मैं बताओं कि अगर मैं कोई videos देखता भी था तो वो किसी और language में होती थी जो समझ नहीं आती थी के इवन मैंने एक दफ़ा oil chain की भी देखी तो पूर तो क्रावर तो इस तरह की कोई language थी तो पता नहीं जो भी थी तो मेरा यही मकसद था कि मैं आपको मतलब guide कर सकूँ और इतना closely मैंने उसको रख के देखा और बहुत चलाई videos मतलब इतने अरसे मैंने उसको 8000 km चलाई आपको पता है कि बेताहशा मरी गया आया हूँ मरी से आगे गया हूँ नथेया गली गया हूँ और काफी सारे tracks और बेताहशा की daily उसके मतलब चलाता था अच्छा अब मैं बात करता हूँ कि मैंने बड़ा उसको manually देखा मोटर बाइक को बिलकुल आगे से लेके पीछे तक कहां पे कोई ऐसा weak point है लेकिन नहीं बहुत अच्छा रहा मतलब सारी चीजों का मैंने अच्छा पाया rugged है मजबूत है सारी चीजें handlebar देख लें आप alloy rims देख लें और weight 250 के साफ़ से काफी ठीक weight है मतलब 159 kg उसका dry weight है engine की तरफ से अगर देखें तक कोई issue नहीं आया हाँ एक चीज में मुझे थोड़ा सा था कि यह आता है cbu यानि पूरा डबे में बंद होके आती है लेकिन मेरे खाल है कुछ चीजें इसकी उस तरह लगी नहीं आते हूंगे बैटरी उतरी आती होगी कुछ चीजों में मैंने जो note किया कि मुझे जहां weak लगी वो था इसका electrical part जहां fuse लगा होता है fuse box और fuse तो fuse जो लगे वो बड़े low quality के थे यानि मैंने अपने में तो फिर modify किये था वो part किसी से कराया था लेकिन fuse की अक्सर problem आप सुनते होंगे कि लोगों को आ रही है उसकी और एस सच खेर मुझे तो नहीं आई कुछ को fan की problem आई जो fan का तो मैं खेर यही कहूंगा बगी आप उसको pressure wash ना करवाएं कोई भी ऐसी motor बाई को उससे खुद करें पानी कहा कहा चाला जाते जिसकी वरह से problem जा सकती है तो एस सच मुझे नहीं आई लेकिन काफी सारों को fan के issues उसमें आ रहे थे अच्छा बाकी अगर आ जाएं जी उसकी oil filter और बाकी चीज़े मतलब easily मिल जाती है उसकी oil filter मैं हर 2000 km पे oil filter change करता था यानि हर 1000 पे oil और next पे oil filter TNT25 का अच्छा मुझे ये लगा कि जो air filter reverse उसका जैसे Honda CG 125 का उतर फोम वाला उस तरह का यानि आपने पेटल से उससे वाश किया गंद वरा निकला और बस squeeze करके आप उसको सुकाने रग दें और फिर उसको लगा दिया तो ये अच्छी चीज़ है जो मेरा खालक के TNT की जो 150 उसमें भी ऐसा नहीं है और दूरसी मोटर बाइक से भी ऐसा नहीं है ये चीज मुझे अच्छी लगी उसकी बाकी सीट खुलने का भी अच्छा लागा मुझे मतलब 302R के comparison मुझे अच्छा लागा बिन एले TNT25 का के सीट जो खुलती है तो मदब बैक पीछे जाब पैसेंजर बैठ था पिलियन वह सीट खोली तो वहीं पे टूल किट है जबकि 302R मुझे अजीब लगा कि टूल किट है अगली सीट के नीचे अब अगली सीट पे स्टार वाले साइट हुए वह स्क्रूज होते हैं जो आप वह निकालेंगे तो कैसे पॉसिबल में तो वह समझ नहीं आई बाराल चले आज हमारे टॉपिक टीएंटी टूफाइव के हवाले से तो मैंने रसे बताया के एट थाउजन किलोमीटर चलाई उससे मुझे कोई ऐसा इश्यो नहीं आया बलके इसका मैंने यही सुना था और कंप्रेशन रेश्यो अरा जैसे देख के जी किसमें आप डालें हाई ऑक्टेन डालें तो शुरू में तो मैं हाई ऑक्टेन पे चलाता रहूं लेकिन मुझे फिर किसी ने कहा कि आप ट्राय करें दूसरा भी कोई ऐसाच फार्क नहीं है उनके पास भी है बिनेले टीन टी फाइव ही है और वो चला रहे हैं फिर मैंने बाद में खेर इसमें नॉर्मल फ्यूल भी डाला तो वाकि कोई मुझे तो कोई फर्क नहीं नजर आया आप भी करके देख लें ट्राय करके देख लें बिल्कुल कोई शुन नहीं आया बलके फिर बीच मैंने एक्जास्ट भी यानि बुराक कॉर्टर मोबील्स के हवाले से में बात करूंगा या बाकी भी कि आप काइंडी वही है आप इसकी जो चीजें मुझा रहे हैं ओयल फिल्टर हो गया एर फिल्टर हो गया डिस्क पैड हो गया फ्रंट रियर यह इतनी महिंगी ना बेचें प्लीज मतलब आप ने मुगाई यह प्रॉडक्ट आपको तो चाहिए तकरीवन उसे कॉस्ट तो कॉस्ट या बड़े नॉमिनल से उस पर चार्जर रखके उसको बेचें मैं आपकी प्रॉडक्ट के लिए बेथर है अगर आप पार्ट की प्राइसे बहुत जादा हाई कर देंगे कि एक दफा चीज निकल गई है अगला काबू आगए तो अब तो उसने लेना ही लेना है तो मेरा खाला ये इन दे लॉंग टर्म ये कोई अच्छा नहीं रहेगा अब जैसे मतलब कुछ चीज़ें हैं ऑईल फिल्टर के मैं बता दूं के ट्वेल्व हंडर्ड उसकी प्राइस है लेकि तो काफी इसी तरह मैं हरान हुआ था कि रियर डिस्क पैड मुझे डालने थे मतलब मेरा था कि मैं पता करूं और थोड़ा आगर मिल जाए मुझे अरजन तो नहीं था लेकिन इन दे लॉंग रन मेरा था कि मैं रख लो तो मुझे पता चला कि तक्रीबन एट टू नाइन 1000 प्राइस है उसकी जो के बहुत एक्सपेंसिव है जबकि आउन लाइन अगर देखें तो उसकी प्राइस काफी कम थी यह चीज़ें वह हैं मतलब मैं समझता हूं कि यह अगर लाएं पार्ट्स और सभी प्राइस में लाएं तो यह प्रॉड़क्ट के लिए सही है मैंने प्रॉड़क्ट में चेंज कर दिया था उसमें नॉर्मल फ्यूज थोड़े बड़े वाले और लो कॉलिटी के था वो निकाल के मैंने जैसे सिंपल करोला के या नई जो मोटर बाइक से इंपोर्ट जैपनीज उनमें जैसे छोटे फ्यूज आते हैं वह मैंने उसमें सिस्टम कर दिया था और उसके बाद कोई मसला नहीं क्योंकि एक दफ़ा मुझे फ्यूज का आया था मसला तो हां मैंने क्यों बेची नई मोटर बाइक बहुत अच्छी है एक फील आती है उस पर आपको मतलब बड़ी अच्छी फील आती कोई ठकनी होती और राइडिंग पॉस्चर बहुत अबरदस्त और अब आप कहेंगे जी क्यों बेची बेचने की वज़ा कोई नहीं थी मेरे बड़े क्लोज हैं जिनको मैंने मोटर बाइक दी क्योंकि वह लेना चाह रहे थे और मार्केट में हम लोगों को कोई नहीं मिली हम लेना भी इसलामबाद नंबर चाह रहे थे इस वज़ा से मैंने दी और बिल्कुल कोई वाजा नहीं अगर आप कहें के रिकमेंडेड है बिल्कुल जी रिकमेंडेड है खासकर मुझे टी टी टू फाइफ तो बहुत पसंद आई है बाकियों का मैं इतना नहीं कह सकता लेकिन यह मोटर बाइक बहुत बरदास्ता नाहीट में कोई जरूरत नहीं कि आप उस पर एक्स्रा लगा रही है कुछ भी फ्यूल कंजंप्शन वाइस भी ठीक है तूफिविटी सीसी अगर आपको ट्वेंटी सिक से थर्टी वन देती है तो नॉट बैड मैं मतलब थर्टी वन भी लिया वैससे और बाक दें भी कुछ भी हो कोई भी क्वेस्टन वो रिलेटेट टू बिनले टी एंटी टू फाइव तो आप मुझसे कमेंट से पूछें मैं बिलकुल रिप्लाय करूंगा क्योंकि हमारे साथ ही वो होगी जब भी राइट पर जाएंगे और अगर आप वीडियो देखना चाहते ह हैं ऐसी ही यानि ऐसी ही टूर्स की भी आज तुम्हें बात करना चाहर था तो आप सब्सक्राइब करें चैनल को और बैल आइकन भी दुबाएं ताकि आपको लेटेस्ट आने आली वीडियो का मतब नोटिफिकेशन आ जाएं तो इसके साथ ही विएर्स मुझे अब